हेलो एवरीवन, मैं प्रियंका वर्मा, पब्लिशर Spardha Prakashan, आज के इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। JPSC PT के छात्रों के अनुरोध पे हम आज से ये वीडियो की नई श्रृंखला शुरू करने जा रहे हैं। जैसा कि आपको पता है, ये जो परीक्षा होगी ये दो प्रश्न पत्रों की होगी। इसमें पेपर वन से दस क्वेश्चंस और पेपर टू से सौ क्वेश्चंस, यानी कि झारखंड राज्य से संबंधित एक सौ दस क्वेश्चंस पूछे जाने हैं। आपको पता है कि प्रश्न पत्र दो में आ, सेक्शन प्रश्न पत्र दो में सेक्शन ए से पी तक वह सोलह भागों में विभक्त है और इस सभी सेक्शन में जो सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चंस है, जो हमें लगता है कि इस एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं, वो हम इस वीडियो में वो उस तरह की प्रश्नों की हमने श्रृंखला बनाई हुई है। और मैं उम्मीद करती हूँ कि ये जो हमारा ये प्रयास है आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। और मैं आपको एक और जानकारी देना चाहूँगी, मुझे उम्मीद है आप सबने BPSC PT की जो बुक है हमारे पब्लिकेशन की, Spardha पब्लिकेशन की, वो आपने ले ली होगी। जैसे ये है JPSC PT पेपर टू, ये इसका प्रैक्टिस वर्कबुक है जो ग्रीन और वाइट कलर के कॉम्बिनेशन में है। And next question, next book है JPSC PT, ये भी ग्रीन कलर की है, पेपर टू के लिए झारखंड राज्य विशेष पर ये गाइड है। तो ये प्रैक्टिस वर्कबुक है और ये गाइड है। दूसरी है JPSC PT के लिए पेपर वन, जो कि सामान्य अध्ययन है, इसमें ये प्रैक्टिस वर्कबुक है। और नेक्स्ट बुक भी है ब्लू कलर के कॉम्बिनेशन में, ब्लू एंड वाइट, ये JPSC PT पेपर वन सामान्य अध्ययन, ये उसकी गाइड है, ये आप जरूर लें। और ये हमारी इस सीरीज में जो ये आखिरी बुक है JPSC PT क्वेश्चन बैंक, इसमें पेपर वन और पेपर टू अब तक के जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो सारे क्वेश्चंस विद आंसर्स इस बुक में दिए हुए हैं। तो मुझे उम्मीद है अब तक आपने ये बुक्स ले ली होंगी। अगर आपने नहीं ली है तो आप ये बुक्स किसी भी अपने नज़दीकी बुक स्टोर से जरूर लें, जो आपकी परीक्षा में आपको सफलता पाने के लिए काफ़ी उपयोगी होंगे। तो लेट्स स्टार्ट।
झारखंड के आदिवासी किस त्योहार में वनों में जाकर जंगली पशुओं का शिकार करते हैं? ए सेंद्रा, बी केदरा, सी सरहुल, डी इनमें से कोई नहीं। सही जवाब है ए सेंद्रा। झारखंड में कुल कितने वन्य प्राणी आश्रय स्थल अवस्थित हैं? ए ग्यारह, बी दस, सी पंद्रह, डी तीस।
सही जवाब है ए ग्यारह। झारखंड में कितने राष्ट्रीय उद्यान अवस्थित हैं? ए पांच, बी चार, सी तीन, डी एक। सही जवाब है डी एक। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? ए वन मिट्टी के कटाव को रोकते हैं। बी वनों से अनेक प्रकार की उपयोगी सामग्रियां प्राप्त होती हैं। सी वन वायु को स्वच्छ करते हैं। डी उपरोक्त सभी। सही जवाब है डी उपरोक्त सभी। झारखंड के किस पार्क को राष्ट्रीय दर्जा प्राप्त है? A Betla national park, B Sahebganj अभयारण्य, सी तोपचांची अभयारण्य, डी पारसनाथ अभयारण्य। सही जवाब है ए बेतला नेशनल पार्क। वृक्षों की रक्षा हेतु किसने चिपको आंदोलन चलाया? A Sundarlal Bahuguna, B Jawaharlal Nehru, C Anna Hazare, D Mahatma Gandhi. सही जवाब है ए सुंदरलाल बहुगुणा। झारखंड का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान नेशनल पार्क है? ए पारसनाथ अभयारण्य, बी दलमा अभयारण्य, सी बेतला राष्ट्रीय उद्यान, डी इनमें से कोई नहीं। सही जवाब है सी बेतला राष्ट्रीय उद्यान। बेतला नेशनल पार्क की स्थापना कब हुई थी? ए 1980 ईस्वी, बी उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी, सी उन्नीस सौ छियासी ईस्वी, डी उन्नीस सौ नवासी ईस्वी। सही जवाब है सी उन्नीस सौ छियासी ईस्वी। बेतला नेशनल पार्क किस जिले में स्थित है? A Latehar, B Palamu, C Chatra, D Hazaribagh. सही जवाब है A Latehar. Betla national park किस पशु के संरक्षण के लिए प्रसिद्ध है? ए बाघ, बी हिरण, सी हाथी, डी घोड़ा।
सही जवाब है ए बाघ। विश्व में सर्वप्रथम बाघों की गणना कब एवं कहां कराई गई थी? ए 1902 बांदीपुर, बी 1888 दलमा, सी 1905 बांधवगढ़, डी 1932 बेलता। सही जवाब है डी 1932 बेलता। विश्व बैंक द्वारा संपोषित India eco development project Jharkhand के किस क्षेत्र में कार्यान्वित की जा रही है? ए पलामू व्याघ्र परियोजना क्षेत्र, बी साहिबगंज क्षेत्र, सी हजारीबाग क्षेत्र, डी बेतला व्याघ्र क्षेत्र। सही जवाब है ए पलामू व्याघ्र परियोजना क्षेत्र। भारत सरकार द्वारा कहां बाघ परियोजना टाइगर प्रोजेक्ट चलाई जा रही है? ए दलमा अभयारण्य, B Betla national park, C Lawalong अभयारण्य, डी कोडरमा अभयारण्य। सही जवाब है B Betla national park. Jharkhand का सबसे बड़ा उद्यान कौन सा है? ए दलमा अभयारण्य, बी लावालौंग अभयारण्य, सी तोपचांची अभयारण्य, डी पलामू अभयारण्य। सही जवाब है डी पलामू अभयारण्य। पलामू में प्रोजेक्ट टाइगर की स्थापना किस वर्ष की गई थी? ए 1972 ईस्वी, बी 1973 ईस्वी, सी 1976 ईस्वी, डी 1986 ईस्वी। सही जवाब है ए 1972 ईस्वी। हजारीबाग अभयारण्य की स्थापना कब हुई है? ए 1966 ईस्वी, बी 1976 ईस्वी, सी 1980 ईस्वी, डी 1986 ईस्वी। सही जवाब है बी 1976 ईस्वी। हजारीबाग अभयारण्य किस जिले में स्थित है? A Dhanbad, B Chatra, C Ranchi, D Hazaribagh. सही जवाब है डी हजारीबाग।
महुआडांड अभयारण्य किस पशु के लिए प्रसिद्ध है? ए भालू, बी बाघ, सी हिरण, डी भेड़िया। सही जवाब है डी भेड़िया। महुआडांड भेड़िया अभयारण्य की स्थापना कब हुई थी? ए उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी, बी उन्नीस सौ सत्तर ईस्वी, सी उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी, डी उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी। सही जवाब है सी उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी। महुआ डांड भेड़िया अभयारण्य किस जिले में स्थित है? A Latehar, B Chatra, C Seraikela, D Garhwa. सही जवाब है ए लातेहार। दलमा अभयारण्य किस जिले में अवस्थित है? A Ranchi, B Seraikela Kharsawan, C Purvi Singhbhum, D Paschimi Singhbhum. सही जवाब है सी पूर्वी सिंहभूम। दलमा अभयारण्य की स्थापना कब हुई थी? ए 1976 ईस्वी, बी 1977 ईस्वी, सी 1908 ईस्वी, डी उन्नीस ईस्वी। सही जवाब है ए 1976 ईस्वी। दलमा अभयारण्य में किस पशु की बहुलता है? ए बाघ, बी शेर, सी हाथी, डी बंदर। सही जवाब है सी हाथी। झारखंड में किस अभयारण्य में हाथी परियोजना की शुरुआत की गई है? ए दलमा अभयारण्य, बी बेतला अभयारण्य, सी कोडरमा अभयारण्य, डी लावालौंग अभयारण्य। सही जवाब है ए दलमा अभयारण्य। पलामू अभयारण्य किस जिले में स्थित है? A Dumka, B Palamu, C Latehar, D Garhwa. सही जवाब है सी लातेहार।
इनमें से कौन सा झारखंड में है? ए बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान, B Dudhwa national park, C Betla राष्ट्रीय उद्यान, डी भालुकपोंग राष्ट्रीय उद्यान। सही जवाब है सी बेतला राष्ट्रीय उद्यान। तोपचांची अभयारण्य किस जिले में अवस्थित है? A Bokaro, B Giridih, C Ranchi, D Dhanbad. सही जवाब है डी धनबाद। तोपचांची अभयारण्य की स्थापना कब हुई थी? ए 1978 ईस्वी, बी 1980 ईस्वी, सी 1976 ईस्वी, डी उन्नीस ईस्वी। सही जवाब है ए 1978 ईस्वी। निम्नांकित में से किस अभयारण्य के मध्य एक खूबसूरत झील हरी पहाड़ी स्थित है? ए कोडरमा अभयारण्य, बी पलामू अभयारण्य, सी तोपचांची अभयारण्य, डी लावालोंग अभयारण्य। सही जवाब है सी तोपचांची अभयारण्य। लावालोंग अभयारण्य किस जिले में स्थित है? A Giridih, B Chatra, C Bokaro, D Jamshedpur. सही जवाब है बी चतरा। लावालोंग अभयारण्य की स्थापना कब हुई थी? ए 1980 ईस्वी, बी 1978 ईस्वी, सी 1976 ईस्वी, डी उन्नीस ईस्वी। सही जवाब है बी 1978 ईस्वी। कोडरमा अभयारण्य किस जिले में अवस्थित है? A Koderma, B Hazaribagh, C Dhanbad, D Chatra. सही जवाब है ए कोडरमा। कोडरमा अभयारण्य की स्थापना कब हुई थी? ए 1975 ईस्वी, बी 1978 ईस्वी, सी 1985 ईस्वी, डी 1980 ईस्वी।
सही जवाब है सी 1985 ईस्वी। पालकोट आश्रयणी किस जिले में स्थित है? A Koderma, B Gumla, C Chatra, D Giridih. सही जवाब है बी गुमला। पालकोट अभयारण्य की स्थापना कब हुई थी? ए 1980 ईस्वी, बी 1985 ईस्वी, सी 1990 ईस्वी, डी 1991 ईस्वी। सही जवाब है सी 1990 ईस्वी। पारसनाथ अभयारण्य किस जिले में स्थित है? A Giridih, B Bokaro, C Hazaribagh, D Ranchi. सही जवाब है ए गिरिडीह। पारसनाथ अभयारण्य की स्थापना कब हुई थी? ए 1978 ईस्वी, बी 1981 ईस्वी, सी 1983 ईस्वी, डी 1980 ईस्वी। सही जवाब है बी 1981 ईस्वी। गौतम बुद्ध अभयारण्य किस जिले की सीमा पर स्थित है? A Chatra, B Koderma, C Ranchi, D Dhanbad. सही जवाब है बी कोडरमा। झारखंड का कौन सा जिला वनों से सर्वाधिक आच्छादित है? A Hazaribagh, B Garhwa, C Gumla, D Ranchi. सही जवाब है ए हजारीबाग। गौतम बुद्ध अभयारण्य की स्थापना कब हुई थी? ए 1960 ईस्वी, बी 1970 ईस्वी, सी 1971 ईस्वी, डी 1972 ईस्वी। सही जवाब है सी 1971 ईस्वी। उधवा झील पक्षी विहार किस जिले में स्थित है? A Dumka, B Sahibganj, C Pakur, D Simdega.
सही जवाब है बी साहेबगंज। उधवा झील पक्षी विहार की स्थापना कब हुई थी? ए उन्नीस सौ इक्यानबे ईस्वी, बी उन्नीस सौ बानवे ईस्वी, सी उन्नीस सौ नब्बे ईस्वी, डी उन्नीस सौ चौरानबे ईस्वी। सही जवाब है ए उन्नीस सौ इक्यानबे ईस्वी। राजमहल जीवाश्म फासिल अभयारण्य किस जिले में अवस्थित है? A Sahibganj, B Godda, C Ranchi, D Pakur. सही जवाब है ए साहिबगंज। बिरसा भगवान जैविक उद्यान कहाँ अवस्थित है? A Betla Latehar, B Ormanjhi Ranchi, C Kalimati Ranchi, D Barhi Hazaribagh. सही जवाब है बी और मांझी रांची। बिरसा जैविक उद्यान की स्थापना किस वर्ष हुई थी? ए उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी, बी उन्नीस सौ छियासी ईस्वी, सी उन्नीस सौ चौरानबे ईस्वी, डी उन्नीस सौ छियानबे ईस्वी। सही जवाब है सी उन्नीस सौ चौरानबे ईस्वी। बिरसा मृग विहार कहाँ अवस्थित है? A Kalamati Ranchi, B Rukka Ranchi, C Parasnath Giridih, D Ormanjhi Ranchi. सही जवाब है ए काला माटी रांची। मगरमच्छ प्रजनन केंद्र कहाँ अवस्थित है? A Muta Ranchi, B Chainpur Gumla, C Rukka Ranchi, D इनमें से कोई नहीं। सही जवाब है ए मूटा रांची। झारखंड के किस जिले में जवाहरलाल नेहरू जैविक उद्यान है? A Bokaro, B Chatra, C Giridih, D Jamshedpur.
सही जवाब है ए बोकारो। जुबली पार्क कहाँ अवस्थित है? A Ranchi, B Dhanbad, C Jamshedpur, D Chatra. सही जवाब है सी जमशेदपुर। नक्षत्र वन एवं सिदो कान्हू पार्क कहाँ अवस्थित है? A Ranchi, B Jamshedpur, C Chatra, D Hazaribagh. सही जवाब है ए रांची।